Hello दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का फिर से एक तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, Mumbai University के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को लग रहा है कि उनका EXAM Offline तरीके से होने वाला है। तो दोस्तों बता दूं कि आपके जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन ना होते हुए ऑनलाइन है। और दोस्तों मैं यूँ ही आपको नहीं कह रहा हूँ, एक ऑफिशियली नोटिस है इस समय Mumbai University का जो इस वक्त इस स्क्रीन पे दिख रहा है। और काफ़ी बच्चे यही कह रहे थे कि सर इस बार का एग्ज़ाम तो ऑफलाइन होने वाला है ना, कोई नोटिस आया हुआ है। तो दोस्तों अगर ऐसा कोई नोटिस आपको मिला है Mumbai University के तरफ से तो दोस्तों वो फेक नोटिस होगा। दोस्तों इस वक्त जो मैं नोटिस दिखा रहा हूँ ये Mumbai University का ऑफिशियली नोटिस है कि आपका एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है, ना कि ऑफलाइन। सब डिटेल बता रहा हूँ, ये पूरा जो आप नोटिस देख रहे हो इतने सब पॉइंट है बताने वाला, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है सब बताने वाला हूँ। दोस्तों ये अभी हाल ही का ही नोटिस है, ये भी आपको दिखा दिया हूँ। अब इस पूरे नोटिस में क्या लिखा हुआ है, सबसे पहला जो डाउट था कि भाई ऑनलाइन एग्ज़ाम के जगह इस बार ऑफलाइन एग्ज़ाम है, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, इस बार का भी एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होने वाला है। जितने भी स्टूडेंट 2021 से लेकर 2022 के लिए रजिस्टर किए उन सभी का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। जितने भी स्टूडेंट हैं उन सभी स्टूडेंट को Mumbai University को उनका mobile number, email ID, PRN number, ठीक है, वो अगर ऑनलाइन एग्ज़ाम जो परीक्षा होने वाली है तो ऑनलाइन परीक्षा कौन सा चीज़ यूज़ करने वाले हैं, लैपटॉप, डेस्कटॉप, ठीक है, अपना मोबाइल से देने वाले हैं या कोई अदर अपना टैब होगा। तो दोस्तों देखिए अगर ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होता तो ये सब डिटेल कलेक्ट भी नहीं करते, तो मतलब ऑनलाइन एग्ज़ाम है जिसके वजह से ये सब डिटेल करेक्ट किया जा रहा है। और दोस्तों ये पूरा डिटेल आपको एनेक्सर ए में मिल जाएगा। अभी एनेक्सर ए क्या है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, एकदम नीचे ही है तो मैं वो दिखा देता हूँ कि आपको एनेक्सर ए में क्या क्या करना है। तो देखिए स्टूडेंट का नाम ये है annexure A, student information form, ठीक है, इसमें स्टूडेंट का नाम, PRN number, programme category, email ID, WhatsApp number, parents guideline, और ये आप क्या यूज़ करने वाले हो, स्मार्टफोन, लैपटॉप, डेस्कटॉप, जो भी आप करने वाले हो, ये आपका पूरा डिटेल, एड्रेस, हर एक चीज़ इधर आपका आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये था, ये आपको देना है, मतलब इसी से हमें पता चल गया कि ये एग्ज़ाम कैसा होने वाला है, ऑनलाइन, और ये Mumbai University का ऑफिशियली नोटिस है। और दोस्तों इधर भी देख लीजिए कि आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन तरीके से ही घेना, ठीक है, होने वाला है। ठीक है, देन उसके बाद अगर हम आगे की बात करें कि Mumbai University ने जो क्लस्टर कॉलेज बनाया था वही सभी चीज़ डिसाइड करेगी हर एक चीज़, और Mumbai University के तरफ से सभी स्टूडेंट को सीट नंबर दिया जाएगा, लेकिन ये उन्हीं स्टूडेंट को दिया जाएगा जिन्होंने एडमिशन करवाया है दोस्तों। और आपका जो भी रिपोर्ट है वो जल्दी एम के सी एल के पोर्टल पे अपलोड कर दिया जाएगा Mumbai University के तरफ से। आप लोगों का इंटरनल एग्ज़ाम, टीम एग्ज़ाम ये भी 15 नवंबर से कंडक्ट करवाया जाएगा। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट का प्रोजेक्ट है, वाइवा है, प्रैक्टिकल है, ये भी आप लोगों का जूम ऐप से लिया जाएगा या गूगल मीट से लिया जाएगा। स्काइप पे अगर ये सब चीज़ों से नहीं लिया जाएगा तो दोस्तों आपको टेलीफोन से भी, कॉलिंग के द्वारा भी आप लोगों का वाइवा प्रोजेक्ट करवा लिया जाएगा। साथ ही साथ ये सभी चीज़ें 15 अक्टूबर से स्टार्ट कर दी जाएगी। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट नोटिस था जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी था। साथ ही साथ कि भाई जो भी Mumbai University के तरफ से एग्ज़ाम होने वाले हैं, मतलब सेमेस्टर फाइव या जो भी है, उनके क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करवाने की भी बात चल रही है। साथ ही साथ ये जितने भी एग्ज़ाम दोस्तों इस वक्त आपको इस समय कंप्यूटर स्क्रीन पे दिख रहे हैं मेरे, बीकॉम हो, बीएमएस हो, अपना बीकॉम के फाइनेंस मार्केटिंग के हो या बैंकिंग इंश्योरेंस के हो, तो ये जितने भी बीएससी IT हो, बीएससी हो, वुमन साइंस हो, ये सभी स्टूडेंट के Exam Online ही होने वाले हैं। जो सेम फाइव है वो 17 नवंबर से लेकर 4 दिसंबर तक का इनके परीक्षाएं कंडक्ट की जाएगी। सिक्स सेम के दोस्तों जो है वो सिक्स सेवन दिसंबर से लेके 20 दिसंबर तक का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। अब इसके बाद जो इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है कि भाई एग्ज़ाम जो होने वाला है, ठीक है, फाइनल ईयर का या जो भी है, उनको कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, कितने मार्क्स के लिए आने वाले, वो इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों देख सकते हो कि आपका 50 मार्क्स का पेपर होगा जिसमें 50 एमसीक्यूज होंगे, मतलब ऑल क्वेश्चन कंपलसरी होगा, आपको सभी क्वेश्चन फिलअप करना होगा। अब बात करते हैं कि जो इंजीनियर स्टूडेंट है, तो दोस्तों इंजीनियर स्टूडेंट का पेपर 80 मार्क्स का है, जो पहले इसको थोड़ा मुश्किल कर दिया गया। पहले ऐसा होता था कि मैक्सिमम एमसीक्यूज पूछा जाता था और थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन दिए जाते थे, लेकिन इस बार सिर्फ एमसीक्यूज आप लोगों के लिए 20 मार्क्स का होगा, 60 मार्क्स का आपका जो एग्जाम होगा वो डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा और आपको इसके एग्जाम के लिए टू एंड हाफ मतलब टाइम मिलेगा, टू एंड हाफ आवर्स, ठीक है। मतलब उसमें से जो आपका जो अपना 20 मार्क्स होगा उसके लिए 30 मिनट मिलेगा एमसीक्यूज के लिए, और जो आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा उसके लिए 2 घंटे का टाइम आप लोगों को दिया जाएगा। तो कहने का मतलब है ये पूरे नोटिस में कि आप लोगों का जो भी एग्जाम है जो कंडक्ट करवा रहे हैं Mumbai University, आप किसी भी अफवाह में मत जाइए।
एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होने वाला है, ऑफलाइन नहीं होने वाला है। एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा जिस तरीके से पिछले साल हुआ है। आप लोगों को सीट नंबर प्रोवाइड करवाया जाएगा, हॉल टिकट प्रोवाइड करवाया जाएगा, आपके स्टेटस पे अप्रूव दिखाया जाएगा। आप इस एग्ज़ाम में जितने भी एटीकेटी के स्टूडेंट हैं या जो रेगुलर स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है, उन सभी स्टूडेंट का एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होगा, ऑफलाइन नहीं होने वाला है। आपको ये कोई भी इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि इस बार का एग्ज़ाम ऑफलाइन है तो वो फेक इन्फॉर्मेशन है, गलत इन्फॉर्मेशन है। और अगर इसी बात पे बोलूँ, अगर वो अपना गलत इन्फॉर्मेशन प्रूफ करने का और एक तरीका है मेरे पास, मैं आप लोगों को वो भी दिखा देता हूँ कि वो एग्ज़ाम इस बार का ऑनलाइन ही होने वाला है। वो मैं इस तरीके से क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, जैसे कि अगर एडमिशन की बात करूँ तो मैं इधर से कोई भी एक एडमिशन का ये फॉर्म ओपन कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, अगर मैं ये एडमिशन का फॉर्म ओपन करता हूँ, उन लोग ने यही इसी में हर एक चीज़ में ऑनलाइन एग्जामिनेशन, ऑनलाइन एडमिशन सब चीज़ मेंशन किया गया है, ठीक है। जो इस समय आपको मैंने नोटिस दिखाया, उस नोटिस में फुल सामने से लिखा हुआ है कि इस बार का एग्ज़ाम भी ऑनलाइन होने वाला है। तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। आप ऑनलाइन जाइए, ऑनलाइन तैयारी कीजिए। और आपको ऑनलाइन में अगर सपोर्ट किए चाहिए एमसीक्यूज़ का, दोस्तों मैं आप लोगों को वेबसाइट भी बता दे रहा हूँ कि Suraj Patel education dot com जो इस वक्त इस समय स्क्रीन पे दिख रहा है, आपको ऑल सब्जेक्ट का, ऑल सब्जेक्ट का ये देखिए इधर जितने भी आपको कोर्स दिख रहे हैं, बी कॉम, एम कॉम, आप जहाँ भी जाइए उस सब ऑल स्टैंडर्ड का और ऑल सब्जेक्ट का आपको एमसीक्यूज मिल जाएगा। ये देखिए इधर पूरा अगर आप नीचे आओगे तो सभी सब्जेक्ट के इधर है। जो सब्जेक्ट चाहिए आप बिजनेस इकोनॉमी देखिए दस पोस्ट, आप क्लिक कीजिए उस सब्जेक्ट आपको एमसीक्यूज मिल जाएंगे। साथ ही साथ और एक वेबसाइट है जहां आपको और भी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। आपको कुछ नहीं करना है, W W dot Mumbai university dot com, मैं इधर आपको करके भी दिखा देता हूँ, W W dot Mumbai university T ideal dot com दोस्तों ये लिखना है, full Mumbai university ideal dot com लिखना है। जैसे ही आप दोस्तों क्लिक करोगे आपके सामने ये वेबसाइट आ जाएगा। दोस्तों इस वेबसाइट पे भी देखिए आपको एम कॉम और बी कॉम ये दो सब मतलब स्टैंडर्ड के लिए स्पेशलाइज एमसीक्यूज इधर आपको मिल जाएंगे। आप जाके बहुत आसान तरीके से आपकी ही Mumbai University और कॉलेज स्टूडेंट के रिलेटेड ही सब्जेक्ट के एमसीक्यूज है, तो आप यहाँ जाके बहुत आसानी से स्टडी कर सकते हो। और गाइडलाइन भी आप लोगों को बता दिया। तो बेस्ट ऑफ लक आप लोगों के एग्जाम के लिए। फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।